हेलो फ्रेंट्स, आज हम सिखते हैं biggest और smallest, यानि कि सबसे बड़ा और सबसे छोटा लेकिन इस से पहले मैं आपको बताती हूँ कि bigger और smaller and biggest और smallest में क्या डिफ्रेंस है bigger और smaller में हमारे पास दो ही चीज होती है यानि कि दो चीजों में से हमें identify करना होता है कि कौन सी चीज बड़ी है और कौन सी छोटी है जैसे कि हमारे पास एक lunch box है और एक caterpillar है इन दोनों में से बड़ा वाला कौन सा है और छोटा वाला कौन सा है यह हमें identify करना है यानि कि A box बड़ा है और caterpillar छोटी है और biggest और smallest में क्या होता है इसमें 2 से ज्यादा चीज होती है यानि कि 3 होती है, 4 होती है, कुछ भी इन में से हमें कौन सी वाली बड़ी है यानि कि biggest one और कौन सी वाली छोटी है यानि कि smallest one वो हमें identify करनी होती है जैसे कि हमारे पास lunch box है, caterpillar है और एचोटा सा tortoise है इसमें से हमें identify करना होता है कि कौन सी चीज बड़ी है और कौन सी चोटी यानि कि biggest one and smallest one इसमें हैं 3, एच तीनों आपने देख लिया इसमें से हमें देखना है कि biggest one कौन सा है लंच बॉक्स biggest one है और एचोटा सा है tortoise, एच smallest one है और हम biggest one और smallest one के कहीं और example आगे देखते हैं चलो सीखते हैं कुछ biggest और smallest यानि कि सबसे बड़ा और सबसे छोटा tick the smallest tree यानि कि सबसे छोटे ट्री पर सही का निशान लगा है यहां हमारे पास 3 ट्री है इसको हम देते हैं number 1, इसको हम देते हैं number 2 और इसे हम देते हैं number 3 देखें, इसमें number 1 है, वो number 2 से छोटा है number 2 है, वो number 3 से छोटा है यानि कि number three वाला जो है वो सबसे बड़ा है यानि कि biggest one है और यहाँ पे हमें क्या ढूनना है smallest one तो smallest one वाला कौन सा हुआ? Yes, number one is smallest one चलो अब next example पे चलते हैं Take the biggest animal यानि कि बड़े animal पे सही का निशान लगाओ यहाँ हमारे पास एक elephant है एक cat है और एक dog है cat है वो सबसे चोटी है उससे बड़ा dog है और उससे बड़ा elephant है और हमें क्या ढूनना है biggest animal? Yes, इसलिए elephant is biggest अब हम next example पे चलते हैं Take the smallest fruit यानि कि सबसे चोटे fruit पर सही का निशान लगाए यहाँ हमारे पास है mango, watermelon और cherry वोटर मेलन जो है वो सबसे बड़ा है उससे चोटा कौन सा है mango और उससे चोटा cherry यानि कि सबसे चोटा वाला cherry है इसलिए हम cherry पे सही का निशान लगाएंगे चलो अब हम next example पे चलते हैं tick the biggest bubble यानि कि सबसे बड़ा bubble है उस पर हमें सही का निशान लगाना है यहाँ हमारे पास कितने bubbles है देखो यह सबसे चोटा है उससे बड़ा वाला यह है उससे बड़ा वाला यह है और इससे सबसे बड़ा वाला यह है और हमें कौन सा डुन्डा है biggest one तो सबसे बड़ा वाला this one ओके बच्चो तो अब आपको पता चल गया कि biggest क्या है और smallest क्या है तो चलो अब हम next वीडियो पे मिलते हैं बाई बाई झाल